हेलो एवरीवन गुद मॉर्निंग वेलकम बैक तो माई चैनल वेलकम बैक तो माई टू डेस व्लॉग हाँ फाइनली मतलब इतने सारे कॉमेंट आते हैं मैं शॉर्स डालती हूँ और मेरे हर शॉर्स के नीचे आप लोग कॉमेंट आते हैं कि नया व्लॉग कम आएगा आप व्लॉग क्यों ने डाल रहे हो तो पहली बात ही है कि मतलब आप लोगों को पता है कि मैं असा सुलाल आ और दूसरी बात यह है कि अब मैं रोज रोज आपको मतलब वही कीचन और यह सब क्या ही दिखाऊं और तीसरी बात यह है कि जितनी एनरजी मुझ में वहां थी व्लॉग मनाने की उतनी यहां नहीं है क्योंकि एक तू होता है ना कि आपका एक परसनल स्पेस होता है कि वहां खुल की बोल पाते हो बट यहां में साथ ऐसा नहीं है यहां मुझे दिरे दिरे टाइम लगेगा भी सैट होने में मतलब की बोलने में सैट होने वाली कोई बात नहीं है मैं अच्छे से सैट हूँ मैं बहुत खुश भी हूँ बट नहीं बोल जाता है मुझ से सब के सामने वहां मतलब मैचे से व्लॉग बना लेती थी और मैचे से बोल भी पाती थी तो इसलिए और बस यह है तो मैं मतलब डेली शॉट्स डाल रही हूँ तो डेली आप लोगे कॉमेंट आ रहे हैं इंस्टाग्राम पे भी आप लोग मुझे मैसेज कर रहे हो कि आप शॉट्स व्लॉग क्यों नहीं बना रहे हो आपका व्लॉग क्यों नहीं आ रहा है कहां गए जी जाए वो और शॉट्स के नीजे भी आप लोग की कॉमेंट आते हैं ऐसे मैं बहुत खुश भी हूँ कि कर वात थे हो पताने क्यों तो वही रोच की तरह मैं कोशिश करूँगी ब्लॉग बनाने की और मैं कंटीनियू रहूँगी कि मुझे भी पता है कि मतलब अब इस फ्लो में मेरा चैनल चल रहा है अगर मैं उसे कंटीनियू करूंगी तो ही मैं आगे पहुंचपा हूँगी अगर मैं बीच में कैप दे दूँगी तो मैं मैं रुख जाओंगी क्योंकि आप लोग भी एक चीज का कब तक वेट करोगे आप मुझे दस बार बोलोगे पाँच बार बोलोगे उसके बाद आप लोगी बोना बंद करना दोगे कि नहीं डालरी तो कोई बात नहीं फिर वही करता है तो जादा वीट कराना नीची है इसलिए तो आई होप गंगार की जैसे आई होप की मैं घर पाऊं डेली व्लॉग लापाऊं तो अभी मतलब मेरा अलमोस्स सारा काम वाम हो गया है और मैंना की राड़ी हो गया हूँ और मैंने पहना है मेरे यह वाला सूट जो की मैं मुझे ममी ने पीहर चीख क्या क्या मिला है और मिया आप लोग को वह भी शेयर किया है तो सूनर होगे चीख करा था मैंने पहना हूँ क्यों सारे स्टीच वे हैं गर्मी की सबसे कॉर्टन कादा है तो सारे पहंने हैं तो मैंने जोचा क्यों ना पहन लिया जाए तो अभी मतलब खाना होना डाने बस उनका वेट है वह आ जाए फिर हम खाना खाएंगी तो उससे पहले मैं यह जो प्रैस के कपड़े हैं इनको एक चरके कर देती हूँ बागी तो मेरा अलमोस आरा का हुग है और मैं आपको एक ब इनमें जो कमपट ना किसे में नहीं है तो मैं पटाफट से कपड़े काईट में कर जी प्रैस वाले और जो पीना प्रैस वाले हैं तो ना कल परसों के एक व्लॉग के नीचे एक बाइसा कॉमेंट आ रहा था कि जीचा आपके सश्वाल वाले वहां का रूम ट्यूर दो तो हमारा रूम ऐसे ही फ्याला पड़ा है, मैं अच्छे सामानामन सैट करकी, कोशिश करती हूँ, बनाने की, और आपको रूम तुट देने की, पता है, मुझे पता है, कि आप लोग मुझे बहुत प्यार दे रहे हो, मतलब मेरे व्लॉक्स को भी बहुत प्यार दे रहे हो, जितने अच्छे व्यूज, मतलब गन्गौर के टाइम पर भी नहीं है, अच्छे व्यूज अब आ रहे हैं, आप लोग काफी सपोर्ट कर रहे हो, बस मैं ही अपने आपको सपोर्ट नहीं कर पा रहे है, और व्लॉक नहीं बना पा रहे है, तो कोशिश तो पूरी है, कांट बस उनका बीट है, वो आजाए फिर खाना काएंगे, फिर रेस्ट करेंगे, गुद इवनिंग एरिवन, तो अभी जस तक मैं उठी हो और आज मैं कुछ खाम हो गया, मैं बना री मुख चाय मेरी लिया, क्योंकि यहां सिर्फ चाय मेरी पीती और कोई नहीं पीता, इसलिए इसलिए पटाफट मेरी चाय, आप से भी बहुत सुंदर, यहां से पीचर लेकर आएंगे, अभी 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 आ रहे हो के तो, चलेंगे लेने, जेतो जाएंगे, आप सब लोग कॉमेंट करके बता हो कि हम अभी आप से सुंदर कॉन है, हम दोर में बहुत चेटरी कि मैं जादा सुंदर मैं सुंदर, ऐसे कह? बाल देखो ना आप अपने, इधे राओना लाइट में आओ, अब सब कॉमेंट करेंगे तो बद चलेगा, कॉन दा सुंदर है, सुंदर तो नही हो, बहम नही है आप द वह है निपाल रहि हुआ, सही बता रही हुँ, देखे रहा हुआ तो कॉमेंट में पता चलेगा, मैं जूट बोल सकती हुआ लकिन पब्लिक थोड़े, पब्लिक को सब पता है, आप तो सब पता है ना तो, अब तो मैंस मेंने 2-4 पिंपल हो रखे हैं तो तो टकर दू मैं तब दुना टकार, अभी भी देः रहो, अभी देः रहो, निज अव्छा में नेच्रल बूती इती लिए तो लाई इस वाली ब्लूटी इना? अब आप देखनो ना जो सुन्दर रहे गाँ पुल रहे हैं कि यह ना मैं ज्यादा गो रहा हूं तुमसे लेकिन नानी साय यह फोर में तो काले दिख रहे हैं a wha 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 e wha तो हकिकत की बात नहीं हो है कि इसकी बात हुआ यह परमन बट्विश्रय कि और अपकिस आरना इस फोर में से पराबर देखतें तो यह काले देखतें आखेर तुजारे भैक लिजो हेलमेट लिजो कि लाओं क्या हेलमेट लो चैनि टोरु ब्रूर्व या पर्मल पालोस इसके लबार अचने इसके लाव कुछ मैं आज तो पहले है तो मैंने यह तो बोला पापा को फोन आगया मैं तो देंकि मैं नही एक एगा पूदूगी का भी यहां से पूद गुदू और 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 पाई आइड गाउन बेटे में वोच हो रहाता है वोच हो है इस वोच हो बाइड़ देड़िक गॉच हो दो divan कि यह नंदर रहो यह कि यह गए है मतीर लेने के लिए मतीरा को यह कि नहीं अचार है संग्सेट वाउ थोड़े दिनों पाल एक रील देखी थी उसमें मैंने देखा था कि ये मतलब उस रील मैंसे था कि ये पर्स होता है मतलब दिख रहा है आपको ये तो उस रील में ये था आपको ये तूटू के बाद जानी होगी एक्नोर करना तो उस रील में ये था कि अना मतलब एक लड़की की रीली थी तो उस ने रिलेट करखा था कि मैं पच्पन में सूचती थी कि ये पताने किस का पर्स तो सूचती तो मैं भी यही थी कौन अपना पर्स यहां तान पर टागया अब अब बड़े हुए तब पता चला है ये कोई किसी का पर्स नहीं है ये कुछ वायर से कनेक्शन ने किसी कुछ होता है कनेक्शन की तो ये बात है सब जड़ी तो लीली है अब पर्स करचल के खाना बनाना है जो कि सब की तो ये तो इनके काम है अब अब आपल के थेली बही हुँआ है जो तुमने पूछी लिया ये तो मुझे पता था कि आप पर लेकि आओगे तो मैंने पूछ लिया नहीं पता होता तो कोई कोई की है बेद है वापस पहले मैं भी आती थी जूस पिने करे लिए जब मेरी शादे लिए थी कि आपके पूछ आपकर दो लिख आरी हो अब को जोन अच्छ चैनल जेता है क्या बता हो तो रहले हम थाब हो अब हम पिएगे टूस सले जएआ levar कंशी तर्लिक, वाल इसे को निव भर weyat। अच्हालें भी करें आप L due Len Unbelievable अच्छा मनाती हैं मतलब राट कर आप में करिकिन üç बी बना कर देख। तो अभी मतलब रतके नोँ बज गये हैं और खाना वज गाते हैं कि आच पितो को मुझे आए तो में के मिला था कि अदो में व्हालों तो मैं भी आपको सुभी तो मैं आप में रितूने सामी साथ या में अरी जड़े कले कि यहां आद रहा हिं शेट तो मैं पहले फटा में आपको सब दिखा रहती हूँ और जिसमें से मैंने आपको बताया है जैसे सुबह कि एक ड्रेस मैंने इमारी पहन ली और बागी चोड में आपको दिखा रहती हूँ इसे निकाल गी और रख लिया तो मैं निखाती हूँ परस ड्रेस है यह प्यार की है और सेकेंड है यह यह पीडर की है इनके ऐसे है कि इसका चोड से लावा नहीं है उर्णा से लावा है कुछ मेरे पास सिले वे थे और कुछ बिना सिले और यह है कॉटन का सूट यह स्टिच मैं भी उसका किया हुआ है इस बड़ में ये परण का, ये भी विन वाना है, तो मुझे greet को भी चलवा का है, य चेंग में बड़ना अब में ये वी ये सिंदा लगाना है, इसके बाद में कहां। यह वाला जिसमें आपने मेरे चार्ट्स और वीडियो देखे भी होंगे क्योंकि यह सब मैंने पहले सिल्वा रखे थे तो मैंने गंगौर के टाइप बिन को पाहन लिए और फिर जमें वापस आई तो पाइक करके लिया है और एक है यह कॉटन का मेरे ऐलमोट सूट गाना रेश लापस वे चार मीटर है जोड वाले तो बहुत काम है और एक है यह कॉटन का का नहीं है यह जोर्ज्ट प्राइट में है मतलब की जोड़ट यह होगा यार जोर्जटी है जो कि आप लोगों ने अगर मेरे व्लॉग में देखा होगा तो मैं खरीद के लिए गया ही थी वाला जो और ये इसका लेंगा ये ये वाला सूट ये भी ये है तो मतलब वैसे कॉट में बट मैंने इसको आना अस्तर लगवा की सिलाया है तो मैं सोची हूँ कि मैं इस पर प्यॉर काउड ना बन वालू तो ये मतलब थोड़ा फैंसी सूब्यू रहेगा और राशी इस पर कॉटन काउड में लिया तो भड़ में पैननों की और कहीं बहार भी पैननों होगी इसमें मैंने वीडियो डाल रख है मेवी बट मैंने इसको इसको मैंने पैनन लिया था उनकी पैकिंग ऐसी होगी और जो नहीं पैनन की पैकिंग अच्छी है एक है ये वाला कॉटन का इस बाइ मतलब सारे गर्मियों चैकर अकॉर्डिंग कॉटन की सूट लिखे आई हूँ क्यूकि गर्मियों में सिर्फ कॉटन ही बैस्ट है और एक ये वाला जोट ये भी इसको भी सिल्वाना है इस लायवान में है और एक ये थोड़ा फैंसी जोट ये इसकर लेंगा ये बिना सिला है इसको भी सिल्वाना हूँ और एक है ये रैज कलर का ये भी कॉटन का है इसकी बाद में जैसे कि आप लोग ने में कोई देखा भी था ये इस तूट में तो ये भी मम्मी ने मुझे दिलाया था तो मतलब ऐसलब होता है ये कि मेरे पास जो नया कप्राता ह है मुझे सबर नहीं होती तो मैं इसको पटापट से पहन लेती हूँ बट फिर मैं पैक करके ले आई और उसके बाद है ये वाली सारी तो कि आप लोगों ने मुझे क्यों एन वीडियो में पहने वे देखा होगा तो मैंने इसको भी पहन ली मतलब कि मैंने बहुत सारी सिलाना खरीदना तो मतलब अभी तक गंगोर तक की तो मैंने करके रखी ती अब कभी आगे रहने जाओंगी तो मुझे खरीद की और फिर सिल्वाने बढ़ेंगे और इसमें भी ऐसा है कि मतलब कुछ सूट्स मैंने भी नए लिये हैं और जो मतलब बिना सिल्वाना है और इसका प्रिटी कोड़ी मैंने पैन लिया और एक है ये प्यॉर का सूट ये इसका लेंगा आप लोगोंने देखा होगा जब मैंने खरीदा होगा और ये भी इसको बसलवाना है ये वाला कॉटन का सूट मेरे पस लेंगा और जोड वाले तो बहुत कम है मालाब दो या ये वाला ये वाला ये है दिंपल वाईसा का और जो परसंद आएगा तो उनके लिए ऐसा मेरे पास भी है थोड़ा सा सीमिलर है वो मैंने दिखा आपको तो ये सब था जो मैं लेकिया ये मैं दिखा तो वहीं देती बट मुझे टाइम नी मिला तो मैंने नहीं दिखाया औ यहां आने के वादी मैं इतना लेट जोफ से ढाया हूं क्यांकि मुझे बहुत जोरा आने लगी आजकर हरा मगटने में मतलब ज़्यादा तो व्लॉग शूट करने में पता-नी क्यों मुझे सलगता है चोड़ों बट मुझे है कि मुझे करना भी है तो इसलिए, तो ये जो भी राइबंदिच वाली लाइक सी पोशाक पहनी थी चोथ वाले वरत वाले दिल तो वह भी इसी में थी क्योंकि वह भी मम्मी ने कराई थी और मतलब उसको मैं पहले वी एक दौर पहन लिया था बट फिर मैं फैकर के लिया ही तो मतलब ऐसे करके मेरे थे पूरे 25 ड्रेस सूट, साड़ी और ब्राशपुदी ड्रेस, प्यॉर और कॉर्टन सब मिला के दो मतलब एक मम्मी के और एक निपल बाइसा के ऐसे था और उनके लिए भी ड्रेस थी तो ये सब था और अब भी मुझे वापस इन सब को रखना है एक वीडियो के लिए बहुत सारी मैनत होती कि यार बहुत जादा तो मैं वापस पारेंग को फटा फटा अगेती हूँ फिर मैं जाते हूँ छटे वाप करने के लिए है तो आज मनी जैसे दिन में बताया कि साम निकरने में मैं ऐसे काम करने मैं तो बस ये सब तो हो गया और अभी आप लोग भी सार शेयर करने साथा क कुछ है नहीं तो मैं सो चुरू कि मैं इस व्लोग को कल तक कंटिन्यू करती हूँ और मैं मिलते हूँ आपसे अब मॉर्निंग में तब तक के लिए बब बाए गुड़नाइट मिलते हैं कल इसी व्लोग के साथ मतलब कंटिन्यू है तो ओके बाई हेलो एवर्यवन तो जैसा कि मैंने आप सब को बोला था कि मैं इस व्लोग को कल तक कंटिन्यू करूंगी मतलब आज तक बट मैंने कोई शूट नहीं किया अब आप लोग भी सुन-सून के पक जाओगे कि कोई शूट नहीं किया क्योंकि बता नहीं मुझे बहुत आलस आ र आप लोगों की डिमांड पर ही मैं मतलब एक्टिव ना होके भी मैं आप लोग बना रही हूँ तो प्लीज अपना प्यार देना तो मैं लास्ट व्लोग के नीचे जो कॉमेंट आया थे मैंने का रिप्लाय कर देती हूँ घुडिया कवर का कॉमेंट आया था नाइस आप बहुत अच्छे लगते हो आप हमेशा खुश रहो तो स्वीट जीजा हो थेंक्यू सो मच्छ नेक्स आप लूग देखना पड़ता है दी व्लोग आते ही सब काम छोड़के पहले व्लोग देखते हूं दी लॉट्स अपल प्रम जालोर राजिस्तान इतना सारा प्यार थेंक्यू सो मच्छ मतलब पहले मैं ऐसे कॉमेंट आना सिर्फ दूसरों के व्लोग के नीचे रीड किया करती थी कि हमें आपके व्लोग देखी मेंना मतलब दीन अधूरा रहता है तो मुझे अस लगता था बट आज मेरे व्लोग के नीचे भी ऐसे कॉमेंट आ रहे हैं त आपके दूसरों सब्सक्राइबर करवाये हैं आने वाले व्लोग में चार का टार्गेट है थेंक्यू सो मच्छ जीचा आप जूएलरी का वीडियो बनाओ बिलकुल बनाओंगी बस अग्वर मैं तोड़ती एक्टिव हो जाओंग उसके पक्का बनाओंगी नेक्स जीचा व्लोग बहुत अच्छा है और आप भी थेंक्यू सो मच्छ ब्यूटिपुल जीचा होकम थेंक्यू नेक्स कॉमेंट है जीचा फोन में यूटूब की सैटिंग में कुछ चेंज करना हो तो क्या है प्लीज जीचा शेयर करो कि कैसे यूटूब चैनल पर आ सकते हैं कैसे च चैनल भी ऐसा ही था बड़ जब से मैंने यूटूब पर अपने यूटूब पर कंटीनी रहोगे तो यूटूब आपके चैनल को खुद रीच बढ़ा देगा मतलब जैसे मैंने लास्ट पिछले एक महीने मैंने कंटीनी शॉर्ट्स दाले थे सुबह भी और शाम कोई भी मतलब मेरी यूटूब की अच्छे से बहुत अच्छी रीच आई थी बड़ जब आप इनक्टिव रहते हो तो आपके रीच गीर जाती है मतलब आप एक्टिव रहो आपकी महनत को यूटूब दिखता है और उसको आगे पहुँचाता है नेक्स्ट जिजा आपका चैनल मॉनेटाइज हो गया क्या जिजा यूटूब पर चैनल मॉनेटाइज होने के बाद से इनकम आने तक क्या प्रोसेस है बहुत लंबा प्रोसेस है बहुत लंबा मतलब मेरे चैनल मॉनेटाइज हो गया है बट अभी 100 डोलर आना बाकी है तो अब भी उसमें थोड़ा टाइम रगिया तो बहुत लंबी प्रोसेस है मतलब मॉनेटाइस के बाद में इनकम आने की जीजा टिमांड फूर फुल व्लॉग एट फन किंग्डम विज यू सवकम तो मैंने फन किंग्डम का व्लॉग बनाया था बहुत अच्छा बनाया था जीजा आप यूँभी व्लॉग बनाते रहों बहुत अच्छा लगता है Thank you so much नेक्स्ट है आप बहुत क्यूट हो Thank you वैंड विल सेंड जू नेक्स्ट व्लॉग कोशिशत रहा है जल्दी next is Jija Jioza की government job है क्या मैं आपकी घर के पास ही रहते हूँ HVN School के पास बताना चरूँ की job government है क्या और ऐसे ही video मनाते रहो बिल्कुल government job है इनकी मलब teacher है next is आप इतने प्यारे लगते हूँ इसलिए vlog लाइक करना मनता है thank you vlog बनाने के लिए thank you thank you so much आप लोग मुझे थैंक्यू बोल रहे हो नेक्स्ट है रूम दिखाऊ आपके ससुराल वाला तो मतलब पहले एक बार में इसको अच्छे सेट कर लूँ उसके बाद दिखाऊंगी कभी जीजा आप फेस पर डेली क्या यूज करते हो सेटाफिल का फेस पर्श और सेटाफिल का मॉश्चुराजर क्रीम आपने ससुराल में व्लॉग बनाया बहुत लगा शायद अच्छा लिखना बूल गए जीजा जीजा की गॉर्मेंट जॉब है क्या जीजा आप पो जीजा कब गुमने चाहोंगे तो हम एक ट्रिप तो कराये हैं अब शायद मेभी नेक्स ट्रिप आने वाले टाइम में जब भी जाओंगी तो इस बर्द में व्लॉग बनाओंगी लास्ट टाइए मैंने कोई व्लॉग शूट निंगे थे इस पर पक्का यूँ आर सो क्यूट आप नेक्स्ट कॉमेंट है आपके हजबन पहले पटवारी थे ना मेरे जीजा भी पटवारी है तो आपके हजबन ने उनके साथ ट्रेनिंग गी थी हाँ बिल्कूर मेरे हजबन पटवारी थे पहले तो इस मतलब फिर उनने पटवारी डॉप मलब छोड़के और फिर टीजर वारी जॉइन कर ली हो सकता है आप अपने जीजा का नाम जरूर बताना तो मैं पूछूंगी उनसे नेक्स्ट है आपकी डिंबल वाईसा यूटूब पर किस नाम से चलाती है तो डिंबल वाईसा का पेज है यूटूब पर रिवाज राश्च होता ना बस इसे के साथ आप लोग की कॉमेंट होते हैं फिनिश और इसे के साथ मैं करते हूँ इस व्लॉग की एंडिंग आपको व्लॉग अच्छा लगा होगा अच्छा लगी तो प्लीज लाइक शेयर कॉमेंट और सब्सक्राइब तो माई चैनल थैंक यू फो वाचिंग मिलते हैं नेक्स व्लॉग में तब तक लिए बाब बाई